Hello everyone, welcome to my channel Aapka Rasoi Ghar। आज हम अपने रसोई में पनीर भुर्जी की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे जो बहुत ही टेस्टी बनता है और इसे आप एक बार मेरे बताए गए तरीके से बनाएं, ये बिल्कुल रेस्टोरेंट के टेस्ट का बनेगा। तो चलिए शुरू करते हैं पनीर भुर्जी बनाना। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसे हाई फ्लेम पे गरम करेंगे। जब कढ़ाई पूरा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम 2 बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल से फ्रेंड्स सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। वैसे आप कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। तेल पूरा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम 1 चम्मच खड़ा जीरा और 2 सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसे 10 सेकंड तक चला लेंगे। गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज के प्याज को बिल्कुल बारीक काट लिया है, इसे हम तेल में डाल देंगे और हाई फ्लेम पे ही हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि ये डार्क ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए, प्याज को मैंने हाई फ्लेम पे 5 मिनट तक फ्राई किया है, ये अपना कलर चेंज कर दिया है। तो अब हम इसमें 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और लहसुन को भी हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच भरकर हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को डालने के बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इन्हें 2 से 3 मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि मसाले जो हैं वो प्याज के साथ अच्छे से मिल जाएं। ये देखिए, मसालों को हमने प्याज के साथ 3 मिनट तक अच्छे से फ्राई किया है। मसालों से ऑयल सेपरेट होने लगा है तो अब हम टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर को बिल्कुल बारीक काट के रखा था, उसे हम मसालों में ऐड कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ टमाटर की प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे 1 चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें और फिर से हम इन सबको मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
Audio Jungle.
ये देखिए मसालों का कलर चेंज हो गया है। टमाटर डालने के बाद से हमने इसे 3 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फिर से अच्छे से फ्राई किया है। मसाले काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इसमें मटर डालेंगे। मैं आधा कप मटर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं इसे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे ढक कर पकाएंगे ताकि मटर जो है वो अच्छे से गल जाए। मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर यूज़ किया है, आप चाहें तो यहाँ फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम पे ढककर हम इसे फिर से 2 से 3 मिनट तक पका लेंगे, जब तक कि मटर सॉफ्ट ना हो जाए।
Audio Jungle. Audio Jungle.
ये देखिए 3 मिनट के बाद मसालों से फिर से काफ़ी अच्छे से ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले काफ़ी अच्छे से पक गए हैं और मटर भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम सारे टेस्ट को बैलेंस करने के लिए यहाँ 2 चम्मच मलाई डालेंगे। मैं यहाँ फ्रेश मलाई यूज कर रही हूँ।
Audio Jungle.
अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम पनीर लिया है, जिसे मैंने हाथों से मैश कर लिया है। हाथों से मैश कर लेने से पनीर क्या होता है कि जब हम इसे खाते हैं तो इसके टुकड़े कहीं कहीं बड़े तो कहीं छोटे मिलते हैं, जो बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। और इसे मीडियम फ्लेम पे ही हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और ढककर 2 मिनट तक पकने देंगे ताकि पनीर जो है वो मसालों के साथ अच्छे से पक जाए।
Audio Jungle.
2 minute तक इसे अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें 1 छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इन सबको फिर से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर से ढककर हम इसे 1 मिनट तक पका लेंगे।
Audio Jungle.
1 minute के बाद हम इसमें 2 हरी मिर्च ऐड करेंगे, जिससे ये सब्जी जो है वो सुंदर दिखेगा। वैसे ये ऑप्शनल है। लास्ट में हम इसमें गैस से उतारने से पहले आधा कप पानी डालेंगे और सब्जी में एक उबाल आने देंगे।
उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए हमारा सुपर यमी पनीर भुर्जी बन के रेडी है। तो एक बार आप इसे मेरे बताए गए तरीके से ज़रूर बनाएं। लास्ट में हम इसे थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती से गार्निशिंग कर देंगे। इसे आप पूड़ी के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है।
Audio Jungle.
इसे एक बार आप ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thank you so much.
Audio Jungle.